देखिए Union Bank of India में कैसे पाँच मिनट के अंदर आप अपना एक ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आज के इस video में इसका कंप्लीट प्रोसेस हम आपको लाइव करके दिखाएंगे। देखिए यहाँ पर अकाउंट ओपन करने के बाद आपको सारे वो बैंकिंग फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं जो कि अदर बैंक्स आपको प्रोवाइड करता है। अकाउंट ओपन करते ही आप मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग के एक्सेस कर सकते हैं। साथ में आपका जो एटीएम कार्ड और चेकबुक है आपके घर के एड्रेस पर बाई पोस्ट डिलीवर कर दिया जाता है एंड आप पासबुक जो है ब्रांच से जाके ले सकते हैं। अब चलिए जान लेते हैं कैसे आपको यहाँ पर ऑनलाइन अकाउंट के लिए अप्लाई करना है। अभी गाइस यूनियन बैंक में अकाउंट ओपन करने के लिए video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Account Opening का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली Account Opening पेज पे आ जाएंगे या फिर आप गूगल पे सर्च करेंगे Union Bank of India और जो सबसे पहला रिजल्ट आएगा Union Bank of India का ऑफिशियल वेबसाइट क्लिक करके आप ओपन कर लेंगे। अभी यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइन दिख रहा होगा, इस लाइनिंग पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नीचे अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके अंदर आपको सेविंग्स अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप सेविंग्स अकाउंट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने Account Opening का पोर्टल खुल करके आ जाएगा। सबसे पहले आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, इसे आप पढ़ सकते हैं और उसके बाद आपको क्लोज वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने Account Opening का पेज कंप्लीट खुल करके आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर फिल करना होगा, तो इस बॉक्स में आधार कार्ड का नंबर फिल करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे मेरे केस में पूछा गया है कि इन तीनों नंबर्स में कौन सा बड़ा नंबर है, तो आप जो है क्वेश्चन को पढ़ेंगे और उसका जो भी आंसर होगा आप यहाँ पर इस बॉक्स में फिल करेंगे और उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। अभी आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करके वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। दोस्तों आधार ओटीपी वेरीफाई होते ही आपका नाम और आपका जेंडर ऑटोमेटिक आपके आधार कार्ड से डिटेक्ट कर लिया जाएगा। नीचे यहाँ पर आपको अपना फादर नेम फिल करना है, तो कंप्लीट आपका जो फादर नेम है वो यहाँ पर फिल कीजिएगा। आपका जो मदर नेम है यानी माता का नाम है वो यहाँ पर इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है डिटेक्ट कर लिया जाएगा आपके आधार कार्ड से। नीचे यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट मोबाइल नंबर फिल करना है, वही मोबाइल नंबर फिल करेंगे जो कि आपको बैंक खाते से लिंक करवाना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे ईमेल आईडी पूछा जाता है, तो इस बॉक्स में कंप्लीट अपना ईमेल आईडी फिल कर देंगे और बगल में यहाँ पर आप अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपसे स्टेट पूछा जाता है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे, अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है और आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उस डिस्ट्रिक्ट को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाएगा, आप प्रेफर्ड ब्रांच वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब आपके एरिया में जितने सारे ब्रांचेस होंगे Union Bank of India के वो सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। आपका जो भी नज़दीकी ब्रांच है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी ब्रांच आप सेलेक्ट करेंगे उसी ब्रांच में आपका बैंक अकाउंट ओपन होगा। ब्रांच सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपसे यहाँ पर परमानेंट एड्रेस पूछा जाता है, तो सबसे पहले इस बॉक्स में आप अपने गली का नाम या फिर गांव का नाम या फिर कॉलोनी का नाम फिल करेंगे। यहाँ पर आपका जो कुछ एड्रेस है आपके आधार कार्ड से ऑटोमेटिक दूसरे बॉक्स में डिटेक्ट कर लिया जाएगा।
बगल में यहाँ पर आपको स्टेट का ऑप्शन दिखाया जाता है, तो आप यहाँ पर जो है स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने स्टेट को सेलेक्ट करेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सिटी सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और आपका जो भी नज़दीकी सिटी है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपका जो पिन कोड है ऑटोमेटिक यहाँ पर डिटेक्ट कर लिया जाएगा। नीचे आपको कम्युनिकेशन एड्रेस भरने का ऑप्शन दिया जाता है। अगर आपका आधार कार्ड वाला ही आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है जहाँ पे आप फिलहाल रहते हैं, तो यहाँ पर आपको एक चेकबॉक्स दिखाया जाएगा, communication address same as permanent address, इस वाले बॉक्स पर टिक करेंगे तो आपका जो आधार कार्ड वाला एड्रेस है ऑटोमेटिक यहाँ पर डिटेक्ट हो जाएगा। लेकिन वहीं अगर आप आधार कार्ड वाले एड्रेस पे नहीं रहते हैं, कुछ ही दूसरे जगह पे रहते हैं, तो आप अपना जो कंप्लीट एड्रेस है वो यहाँ पर फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑक्यूपेशन वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप बताएंगे कि आप इनमें से कौन सा काम करते हैं। यहाँ पर आपको अनएम्प्लॉयड, अंडर ग्रेजुएट बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको रिलीजन वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप बताएंगे कि आप कौन से धर्म से बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कास्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और आप बताएंगे आप कौन से कास्ट से बिलोंग करते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एनुअल इनकम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और बताएंगे कि आप साल में कितने पैसे यहाँ पर कमा लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम वाले ऑप्शन पे आप सेलेक्ट करेंगे और बताएंगे कि आप पैसे कहाँ से कमाते हैं, सैलरी से, पेंशन से, रेंट से, बिजनेस से, जिस भी हिसाब से आप कमाते हैं आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नेटवर्थ का ऑप्शन दिया जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर बताना है कि आपने आज तक कितना पैसा कमाया है। अगर 10 लाख रुपए से कम कमाया है तो पहले ऑप्शन को उससे ज़्यादा के लिए आप इन ऑप्शंस में से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ का यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। आपका जिस जगह पे भी जन्म हुआ है उस जगह का नाम आप यहाँ पर जो है कंप्लीट फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कंट्री ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। बेसिकली यहाँ से आप इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपकी शादी हो गई है तो आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे, वरना सिंगल सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपकी शादी हो गई है तो यहाँ पर आपसे स्पाउस नेम पूछा जाएगा, आप अपने पति या फिर पत्नी का नाम फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों अब लास्ट पेज में यहाँ पर आपको नॉमिनी का डिटेल फिल करना होगा। सबसे पहले अगर आप अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यस वाले बटन पे यहाँ पर टिक रहने देंगे, वरना यहाँ पर आप नो वाले बटन पे टिक करेंगे अगर नॉमिनी ऐड नहीं करना है तो। उसके बाद अगर नॉमिनी ऐड करना है तो नॉमिनी का जो कंप्लीट नाम है यहाँ पर फिल करेंगे। और नॉमिनी से आपका क्या रिलेशन है, नॉमिनी रिलेशनशिप पे क्लिक करके यहाँ से आप वो रिलेशन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जाता है सेम एज परमानेंट एड्रेस। अगर नॉमिनी का जो एड्रेस है आपका आधार कार्ड वाला ही एड्रेस है तो यहाँ पर इस बॉक्स पे आप टिक करेंगे। अगर आपने कम्युनिकेशन एड्रेस कोई दूसरा भरा है अपने फॉर्म में और वो वाला एड्रेस नॉमिनी का एड्रेस है तो यहाँ पर आपको सेम एज कम्युनिकेशन एड्रेस पे क्लिक करना होगा। अगर नॉमिनी का एड्रेस खुद से फिल करना चाहते हैं तो नॉमिनी का विलेज या फिर कॉलोनी का नाम यहाँ पर फिल करेंगे।
नॉमिनी का क्या एरिया है यहाँ पर आप फिल करेंगे। उसके बाद नॉमिनी का स्टेट इस पर क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आप जो है नॉमिनी का सिटी सेलेक्ट करेंगे, आप यहाँ पर पिन कोड फिल करेंगे, आपका एड्रेस हो जाएगा। नीचे यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि नॉमिनी का उम्र अगर 18 वर्ष से कम है तो यस वाले बटन पे यहाँ पर टिक करेंगे, वरना नो पे टिक रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या नॉमिनी का नाम आपके पासबुक पे प्रिंट होना चाहिए, तो यस या फिर नो अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में Union Bank of India आपको जितने सारे फैसिलिटीज ऑफर करता है वो सारे फैसिलिटीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर जो जो फैसिलिटीज चाहिए आपको यहाँ पर टिक बॉक्स पे जो है यहाँ पर जो चेक बॉक्स दिख रहा है इस पर टिक करके आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि यहाँ पर मुझे सारे फैसिलिटीज चाहिए, ATM card, chequebook, mobile banking, internet banking, SMS banking, तो जितने सारे बॉक्स है सभी बॉक्सेस पे यहाँ पर मैं टिक कर लूंगा और उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों लास्ट पेज में आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। सबसे पहले फोटो, फिर सिग्नेचर और उसके बाद आधार कार्ड का दोनों साइड आपको अपलोड करना होगा। तो आप उसे क्लिक कर लेंगे। सबसे पहले एक बात का ख्याल रखेंगे कि आपका जो फोटो और सिग्नेचर है 20 से 50 केबी के बीच में होना चाहिए और वहीं आपका जो आधार कार्ड है वो आपका 20 से 100 केबी के बीच में होना चाहिए। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आप फोटो अपलोड करेंगे तो चूज फाइल पे यहाँ पर पहले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपने फाइल से अपना जो फोटो है वो सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो है अपलोड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा फोटो यहाँ पर अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर सेम टू सेम इसी तरीके से सिग्नेचर अपलोड करना है तो अपलोड फाइल वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फाइल में से हमें अपना यहाँ पर जो सिग्नेचर है वो सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसी तरीके से यहाँ पर हमें आधार कार्ड अपलोड करना है तो चूज फाइल पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और आधार कार्ड को यहाँ से अपलोड कर लेंगे। इसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। आपको एक रेफरेंस नंबर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप इस रेफरेंस नंबर को एक बार नोट कर लीजिएगा, फिर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अभी तक आपने जितने भी फॉर्म डाले हैं सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप एक बार वेरीफाई करेंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अभी लास्ट पेज में आपको दिखाया जाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। आपका जो रेफरेंस नंबर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। ये एप्लीकेशन 30 दिनों के लिए वैलिड होगा। यहाँ पर आपका जो भी ब्रांच है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अभी बेसिकली आपको नीचे एक डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने डाउनलोड होकर के आ जाएगा। अभी तक आपने जितने भी डिटेल्स भरे हैं सभी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अभी आपको करना क्या है, आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करवा लेना है। उसके बाद आपको अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड का कॉपी इसके साथ अटैच करके आपको बस एक बार ब्रांच में जाके जमा करना होगा और वहां पर आपका केवाईसी किया जाएगा और आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो है आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी ट्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ट्रैक your application का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर आपको जो रेफरेंस नंबर मिला है उसे फिल करेंगे। फिर डेट ऑफ बर्थ और पैन कार्ड का नंबर फिल करके आप यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी एप्लीकेशन का स्टेटस है वो ट्रैक हो जाएगा। देखिए Union Bank of India के साथ ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने का ये सबसे ईजी वे है। इससे आपको फायदा ये होगा कि आपको ब्रांच में जाना है, लाइन में नहीं लगना है और बस केवाईसी करवा के आपका अकाउंट ओपन हो जाता है 2-3 मिनट के अंदर। तो कुछ इस तरीके से आप यूनियन बैंक में ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक, शेयर, इस पर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।